दोस्तों, क्या आपके भी मोबाइल में या आपके गूगल पर या आपके ब्राउज़र पर सेफ सिक्योर ब्राउज़र का प्रॉब्लम आ रहा है? जब आप अपने मोबाइल में ब्राउज़र को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद यहाँ पर आप कुछ भी सर्च करते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर कोई भी 18 प्लस कंटेंट सर्च करते हैं या कोई साइट सर्च करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम यहाँ पर सर्च करने वाले हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे सामने कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है। इस तरीके से हमें प्रॉब्लम दिखाई देता है, result hidden by safe search. ये आपका एक सेटिंग होता है और ये आपका चालू होता है। हो सकता है ये ऑटोमेटिक चालू होगा या हो सकता है कि आपके पेरेंट्स ने इसे चालू किया होगा ताकि हमारे बच्चे के पास कोई भी ऐसा 18 प्लस कंटेंट ना आए जिसे वह देख सके। तो ये एक सेटिंग है, इसे कैसे चालू करना है। अगर आप किसी भी वेबसाइट को ओपन करना चाहते हैं और वह 18 प्लस है तो वह कैसे ओपन होगी, तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक सेटिंग को बंद करना होगा। लेकिन अगर आप पेरेंट्स हैं तो ये सेटिंग आपके लिए बहुत काम की है। आपके बच्चे को 18 प्लस फोटो, वीडियो या किसी भी कंटेंट से दूर रखेगी यह सेटिंग। कुछ भी सर्च करेगा कोई ऐसा सर्च सामने नहीं आएगा जो 18 प्लस होगा। तो यहाँ से हम आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको एक सेटिंग करना है और एक सेटिंग करना है अपने गूगल में। तो सबसे पहले आप यहाँ पर आइएगा थ्री डॉट पर, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा, थोड़ा सा नीचे आइएगा, एक ऑप्शन सेफ्टी चेक का और एक मिलेगा प्राइवेसी का। सबसे पहले सेफ्टी चेक पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा सेफ ब्राउजरिंग और आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन पर सेट होगा और सबसे पहले आपको नो प्रोटेक्शन पर इसे आपको सेट पर क्लिक करना है और टर्न ऑन टर्न ऑफ कर देना है। अब यहाँ से आपका जो सेफ ब्राउजर था वो आपका हट चुका है। इतना काम करने के बाद अब आपको सर्च करके देखना है कि अब आपका आ रहा है या नहीं। अगर अभी भी नहीं आता है तो थोड़ा सा आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर मिलेगा सिक्योरिटी। सिक्योरिटी पर जब आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर वही सेटिंग होगा, तो इसे भी आपको बंद करना है जो मैंने पहले बताया था। उसके बाद आ जाएंगे यूज सिक्योर डीएनएस और आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपका यहाँ पर कोई भी अनदर प्रोवाइडर सेलेक्ट है, यहाँ पर कुछ भी पड़ा हुआ है, तो इसे आपको क्या करना है, use your current service provider, यानी कि इस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद अगर आपका ये बंद है तो इसे आप चालू कर देंगे, अगर आपका चालू है तो इसे आप बंद कर देंगे। तो हम यहाँ से इसे बंद कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से आ जाते हैं बैक। तो हमारा यहाँ पर डी एन बी ऑफ हो चुका है। अब यहाँ से आते हैं बैक। बैक आने के बाद अब आपको यहाँ पर सर्च करके देख लेना है कि आपका सर्च करने पर आ रहा है या नहीं आ रहा है। उसके बाद अगर आपका अभी भी नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से आ जाइएगा बैक।
बैक आने के बाद अब आपको जाना होगा अपने मोबाइल के गूगल में। जैसे आप गूगल पर जाएंगे तो जाने के बाद प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा सेफ सर्च और आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन विकल्प मिलेंगे, एक मिलेगा फिल्टर, एक मिलेगा ब्लर और एक मिलेगा सेव का। तो यहाँ पर आपको उसे चूज करना है। लेकिन अगर आपका इस तरीके से लॉक है, आपको कुछ दिखाई नहीं देता है, तो आप यहाँ से आइएगा बैक। बैक आने के बाद जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको टाइप पर क्लिक करना है, यानी कि सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है यू डी, उसके बाद एन एस। जैसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा प्राइवेट डी एन एस और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका ये प्राइवेट डी एन एस यहाँ पर प्रोवाइडर हॉट्स नेम यहाँ पर कुछ सेलेक्ट है, तो यहाँ पर आपको इसे ऑटोमेटिक पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है। एक बार अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करेंगे, उसके बाद फिर से बंद करेंगे, चालू करेंगे, फिर आप जाएंगे गूगल में। गूगल में जाने के बाद फिर से आपको यही काम करना है, यहाँ से बैक आना है, बैक आना है, अपने रिसेंट से हटा देना है। फिर आपको गूगल ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा सेफ सर्च और आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने यहाँ पर तीन फिल्टर आ जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। पहले ये नहीं आ रहे थे, लेकिन अब आना स्टार्ट हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर आपको इसे सिर्फ ऑफ करना है, ब्लर पर नहीं करना है, सिर्फ आपको इसे ऑफ कर देना है, बैक आ जाना है। अब आप अपने गूगल पर ब्राउजर पर कुछ भी सर्च करेंगे, कोई भी आपका कंटेंट होगा, सारा कुछ आपके सामने आना स्टार्ट हो जाएगा। तो बस इतना काम करना होगा अपने मोबाइल में। उसके बाद फिर से अगर आप इसे चालू करना चाहते हैं तो जो मैंने आपको बताया है यही आपको फिर से चालू कर देना है। तो कोई भी अगर दूसरा मोबाइल आपका ले लेगा तो वो आपके मोबाइल में कुछ ऐसा वैसा सर्च नहीं कर पाएगा। तो मैं आशा करता हूं आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो यार लाइक करिएगा, और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके इस चैनल के साथ भी जुड़ जाइएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।